Hello friends, welcome to Institute of Integrated Software. मैं हूं बिपिन। Python Language की वीडियो सीरीज में आज हम देखेंगे part thirty seven variable length arguments in Python. Arguments के बारे में ये हमारा लास्ट पार्ट है। इसके पहले दो तीन पार्ट्स में भी हमने आर्गुमेंट्स को ही कवर किया था, जैसे कि positional arguments, keyword arguments, default arguments, formal, actual, ये सारे आर्गुमेंट्स को हमने पहले ही कवर किया है। और इस पार्ट में हम सबसे लास्ट Variable Length Arguments को कवर करेंगे। तो चलिए इस पार्ट को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि Variable Length Arguments क्या होता है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर कुछ थ्योरेटिकल पॉइंट स्पेसिफाई किए हुए, आप चाहे तो इन्हें आपके नोटबुक्स में राइट डाउन कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ कि Variable Length Arguments क्या होती है। तो देखिए, कभी कभी क्या होता है कि अगर हमें किसी फंक्शंस को कॉल करना है, लेकिन कॉल करते समय हमें ही एक्चुअली पता नहीं कि उस फंक्शंस को कितनी वैल्यूज पास करनी है। यानी हो सकता है कि उस फंक्शंस को हमें कॉल करने के लिए कभी दो वैल्यू पास करनी, या फिर कभी चार वैल्यू पास करनी, या फिर छह वैल्यू, या फिर कोई सिचुएशन ऐसी है कि हमें उस फंक्शंस को कुछ वैल्यू पास नहीं करनी। यानी फंक्शंस को कॉल करने के लिए जो वैल्यू पास करनी है वो हमारे रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड है, फिक्स नहीं है। एक वैल्यू पास करनी या फिर दो वैल्यू पास करनी, ऐसा कुछ फिक्स नहीं, वो चेंज हो रही है। तो अगर फंक्शंस को कॉल करते समय हमें मल्टीपल वैल्यूज को पास करना है, तो ऐसे समय फंक्शन डेफिनेशंस में हम कितनी वेरिएबल्स को डिक्लेयर करेंगे, क्योंकि रूल कैसा होता है, फंक्शन कॉल करते समय हम जितनी वैल्यू पास कर रहे हैं उतने वेरिएबल आपके फंक्शन डेफिनेशंस में होना चाहिए। यानी कॉलिंग की वैल्यूज और डेफिनेशंस के वेरिएबल दोनों मैच होनी चाहिए। लेकिन इस समय सिचुएशन ऐसी है कि हमें कॉल करते समय हमें ही पता नहीं कि वैल्यू कितनी पास करनी है, और अगर हमें ही पता नहीं कि वैल्यू कितनी पास करनी है तो हम डेफिनेशंस में कितनी वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे। तो इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए हमें जावा हमें Python ने Variable Length Arguments की कंसेप्ट दी है। तो Variable Length argument concept के थ्रू हम क्या कर सकते हैं कि फंक्शन डेफिनेशंस में एक वेरिएबल डिक्लेयर करके उसके पहले स्टार लिख देंगे। मैंने यहाँ पर थर्ड पॉइंट पे दिया हुआ है, वेरिएबल के पहले हमें कौन सा सिंबल देना है, स्टार। तो इसका बेनिफिट क्या होता है, जब भी हम फंक्शन डेफिनेशंस में कोई भी वेरिएबल्स के पहले अगर स्टार सिंबल देते तो वो variable at a time multiple values को एक्सेप्ट कर सकता है टपल फॉर्मेट में। यानी कि आप दो वैल्यू पास कीजिए या फिर चार वैल्यू पास कीजिए या फिर आप कितनी भी वैल्यू पास कीजिए, वो एक ही वेरिएबल कैपेबल है कि वो एक ही वेरिएबल मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर कर सकता है टपल फॉर्मेट में। और वेरिएबल लेंथ को स्पेसिफाई करने के लिए सिर्फ हमें उस वेरिएबल के पहले स्टार सिंबल देना है। तो मैं अब आपको इसका एक एग्जाम्पल करके दिखाता हूँ। ठीक है, हम नोटपैड पे चलते हैं और एक सिंपल एग्जाम्पल करेंगे। ठीक है, मैं नोटपैड को ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, फाइल को मैंने ऑलरेडी सेव किया है सैम्पल डॉट पी वाई नाम से।
तो चलिए यहाँ पर हमें कोड लिखते हैं। तो कोड क्या करना है, सिंपल एक फंक्शन डिफाइन करना है, उसके ब्रैकेट में एक ही वेरिएबल स्पेसिफाई करना है स्टार सिंबल से, और उस फंक्शंस को उसके बाद कॉल करते समय मल्टीपल वैल्यूज को पास करना है। ठीक है, देखिए तो मैं यहाँ पर एक फंक्शन स्पेसिफाई करता हूँ, जैसे फंक्शन सैंपल, और यहाँ पर एक वेरिएबल नेम, लेकिन उसके पहले मैं सिंबल देता हूँ स्टार। तो स्टार सिंबल देने की वजह से ये वेरिएबल हो गया वेरिएबल लेंथ। ठीक है, और इसको हम प्रिंट करते हैं। ठीक है, तो प्रिंट करने के लिए आप डायरेक्टली भी प्रिंट कर सकते हैं, तो मैं डायरेक्टली प्रिंट करता हूँ, प्रिंट डबल कोट एक वेरिएबल मैसेज नेम और कॉमा करके हम प्रिंट करते हैं नेम वेरिएबल को। ठीक है, कंप्लीट। अब इस फंक्शंस को मैं कॉल करता हूँ। ठीक है, सैंपल, और सबसे पहले मैं इसको एक ही वैल्यू पास करता हूँ अमोल, कंट्रोल एस। अब हम इसको रन करेंगे तो सैंपल फंक्शंस को हमने सिर्फ एक ही वैल्यू पास की जो कि स्टोर होगी नेम में, और वो वेरिएबल की वैल्यू हमें प्रिंट होगी। लेकिन एक बात ध्यान में रखिए, ये नेम वेरिएबल वेरिएबल लेंथ है, इसमें मल्टीपल वैल्यूज भी स्टोर हो सकती है। तो आप एक वैल्यू स्टोर कीजिए या फिर मल्टीपल वैल्यू स्टोर कीजिए, सभी वैल्यूज टपल के फॉर्मेट में स्टोर होगी। तो मैं इसको आपको रन करके दिखाता हूँ। ठीक है, कमांड प्रॉम्प्ट, हमारा कोड ए ड्राइव पे, तो मैं यहाँ पर इसको रन करता हूँ। ठीक है, Python फाइल का नाम क्या है, sample dot P Y, enter. तो आपका आउटपुट प्रिंट हो जाएगा नेम अमोल। और आप यहाँ पर देखिए अमोल जो हमें आउटपुट प्रिंट हुआ ना, तो वो open close round bracket में प्रिंट हुआ, और ये जो open close round bracket symbol है वही इंडिकेट करता है टपल को। तो मैंने अभी तक इस वीडियो सीरीज में टपल को कवर नहीं किया, तो ये पार्ट होने के बाद हम आगे टपल को भी कवर करेंगे। आप यहाँ पर सिर्फ एक बात ध्यान में रखिए, ये जो वैल्यूज प्रिंट हुए ये ओपन क्लोज राउंड ब्रैकेट में प्रिंट राउंड ब्रैकेट में प्रिंट हुई, और ये ओपन क्लोज राउंड ब्रैकेट ही टपल को इंडिकेट करता है। आप चाहे तो इस वेरिएबल का डेटा टाइप भी प्रिंट कर सकते हैं। ठीक है, डेटा टाइप कैसे प्रिंट कर सकते हैं, सिर्फ आपको उस वेरिएबल के पहले टाइप नाम का फंक्शन यूज करना है। अगर आप वेरिएबल के पहले टाइप नाम का फंक्शन यूज करेंगे तो आपको उस वेरिएबल का डेटा टाइप प्रिंट होगा। तो जैसे मैंने कहा था डेटा टाइप क्या आना चाहिए हमारा, टपल। अब यहाँ पर देखिए टपल, तो ये जो अमल वैल्यू होगी किस फॉर्मेट में स्टोर हुई है, टपल। आप चाहे तो इसे मल्टीपल वैल्यूज भी स्टोर कर सकते हैं, कितनी भी वैल्यू आप स्टोर कीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है, सागर, उसके बाद राहुल, लास्ट, उसके बाद नीलेश। अब देखिए मैं कंट्रोल एस में इसको सेव कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैंने टोटल फोर वैल्यूज पास की, तो सभी वैल्यू स्टोर हो जाएगी एज ए टपल फॉर्मेट में इस तरीके से। ठीक है, सॉरी हम यहाँ से टाइप फंक्शंस को हटा देते हैं ताकि हमें वो वैल्यूज प्रिंट हो सके। कंट्रोल एस मैं इसको फिर एक बार रन करके दिखाता हूँ। ठीक है, सैम्पल डॉट पी वाई, तो यहाँ पर सभी वैल्यू स्टोर हुई। आप चाहे तो इसे फॉर लूप में भी प्रिंट कर सकते हैं। अभी मैंने क्या किया, नेम वेरिएबल को डायरेक्टली प्रिंट किया और डायरेक्टली प्रिंट करने की वजह से आपका आउटपुट एज ए टपल में प्रिंट हुआ। लेकिन आप चाहे तो सभी वैल्यूज को वन बाय वन भी प्रिंट कर सकते हैं फॉर लूप के जरिए। ठीक है, तो मैं आपको इसको फॉर लूप के जरिए भी प्रिंट करके दिखाता हूँ। तो कैसे प्रिंट करेंगे, कीवर्ड यहाँ पर हमें यूज करनी है फॉर, उसके बाद कोई भी एक सिंबल यूज कीजिए, कोई भी एक वेरिएबल को डिक्लेयर कीजिए, ठीक है, एन, उसके बाद इन कीवर्ड और हमारे वैल्यू कौन से वेरिएबल्स में, नेम वेरिएबल्स में, और लास्ट लाइन सिंपली हमको प्रिंट करना है एन वेरिएबल को, कॉमा एन। तो इस फॉर लूप में क्या होगा, हमने जो नेम वेरिएबल्स में जो चार वैल्यूज पास की, अमोल, सागर, राहुल, नीलेश, वो सभी value one by one retrieve होगी और वो स्टोर हो जाएगी एन में। तो वन बाय वन रिट्राई होने के बाद एन में स्टोर हो जाएगी और वो एन वेरिएबल्स हमें प्रिंट होगा, ठीक है। टोटल फोर वैल्यूज है तो आपका फॉर लूप भी फोर टाइम रोटेट होगा। तो नेम और उसके आगे आपको अमोल, सागर, राहुल, नीलेश ऐसे फोर टाइम्स मैसेज भी प्रिंट हो जाएगा न्यू लाइन के ऊपर, ठीक है, सैम्पल डॉट पी वाई इस तरीके से। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस पार्ट में इतना ही था। अगर आपको ये पार्ट पसंद आया हो तो इस पार्ट को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इसका फायदा मिल सके। Thank you.